जय श्री राम। जब महात्मा lakshman जी ने सुमंत्र से इस प्रकार आग्रह किया, तब वे ऋषि दुर्वासा के कहे हुए वचन इस प्रकार सुनाने लगे। हे lakshman, पूर्व काल में एक बार अत्रि के पुत्र दुर्वासा वर्षा के चार मास तक वशिष्ठ जी के पवित्र आश्रम में जाकर रहे। उन्हीं दिनों एक बार तुम्हारे महायशस्वी पिता भी अपने कुल पुरोहित वशिष्ठ जी के दर्शन करने की इच्छा से उस आश्रम में पहुँचे। वहां जाकर उन्होंने देखा कि वशिष्ठ जी की बाईं ओर सूर्य की तरह चमचमाते दुर्वासा मुनि बैठे हुए हैं। महाराज दशरथ ने बड़े विनम्र भाव से तपस्वियों में श्रेष्ठ दोनों मुनियों को प्रणाम किया। उन दोनों महात्माओं ने भी स्वागत कर महाराज को सम्मान पूर्वक आसन पर बिठाया। सबके बैठ जाने पर और दोपहर हो जाने पर अनेक प्रकार की मधुर कथाएं होने लगीं। उस समय किसी कथा के प्रसंग में महाराज ने हाथ जोड़कर अत्रि पुत्र दुर्वासा से कहा, हे भगवान, मेरा वंश कब तक रहेगा? श्री रामचंद्र जी की आयु कितनी है तथा अन्य पुत्रों की आयु कितनी है और श्री रामचंद्र के पुत्रों की आयु कितनी होगी? हे भगवान, मेरी बड़ी इच्छा है आप मेरे वंश का वृतांत वर्णन करें। महाराज दशरथ द्वारा इस प्रकार पूछे जाने पर दुर्वासा कहने लगे, हे राजन सुनिए, पूर्व काल में देवताओं और दैत्यों का बड़ा भारी युद्ध हुआ था। तब दैत्य देवताओं से मार खाकर भृगु जी की पत्नी की शरण में गए। उस समय भृगु पत्नी ने उनको अभयदान दिया और उनको अपने यहाँ रख लिया था। जब भगवान विष्णु ने देखा कि भृगु पत्नी ने दैत्यों की रक्षा की है, तब उन्होंने पैनी धार वाले सुदर्शन चक्र से भृगु पत्नी का मस्तक काट डाला। जब भृगु जी ने अपनी पत्नी को मृत देखा, तब उन्होंने भगवान विष्णु को शाप देते हुए कहा, तूने मेरी निर्दोष पत्नी का क्रोध के वश में वध किया है, अतः हे जनार्दन, तुझे मृत्युलोक में अवतीर्ण होना पड़ेगा। उस समय तुझको बहुत वर्षों तक स्त्री का वियोग सहना पड़ेगा। इस प्रकार शाप देने के बाद वे मन ही मन बहुत पछताए। फिर शाप देने के भय से पीड़ित हो भृगु जी उनका बड़ी भक्ति से पूजन करने लगे। कुछ काल बाद भृगु जी के तप से प्रसन्न हो भगवान जनार्दन उनसे बोले कि मैंने लोकहित के लिए उस शाप को ग्रहण कर लिया है। हे महाराज, पूर्व जन्म में प्राप्त भृगु शाप के कारण वे ही जनार्दन भगवान इस लोक में आ तुम्हारे पुत्र हुए हैं और उन्हीं का नाम श्री रामचंद्र है, जो तीनों लोकों में प्रसिद्ध हुआ है। वे भृगु के शाप का फल पाएंगे और बहुत समय तक ayodhya में राज्य करेंगे। उनके अनुगामी जन सुखी और धन धान्य से भरे पूरे होंगे। वे ग्यारह वर्षों तक राज्य कर ब्रह्मलोक में चले जाएंगे। वे बड़ी बड़ी दक्षिणाओं वाले ashwamedh यज्ञ करेंगे, उनको कोई जीत न सकेगा। उनसे sita के दो पुत्र होंगे। हे lakshman, इस प्रकार तुम्हारे वंश का भावी फल कहकर वह दुर्वासा मुनि चुप हो गए। तब महाराज दशरथ दोनों ऋषियों को प्रणाम कर अपनी राजधानी में आए।
उस समय मुनिराज के मुख से ये सब बातें मैंने सुनी थी और तब से इनको अपने हृदय में रखे हुए था, सो उनकी वह भविष्यवाणी अन्यथा नहीं हो सकती। दुर्वासा जी के कथनानुसार श्री रामचंद्र जी sita जी के गर्भ से उत्पन्न पुत्रों के राज तिलक ayodhya में ही करेंगे। हे नरोत्तम, तुम श्री रामचंद्र अथवा sita के लिए दुखी मत हो और अपना मन दृढ़ कर लो, क्योंकि होनी होकर रहेगी। इस प्रकार सुमंत्र के परम आश्चर्यजनक वचनों को सुन lakshman जी अत्यंत हर्षित हो धन्य धन्य कहने लगे। lakshman और सारथी सुमंत्र इस तरह आपस में बातचीत करते करते संध्या समय केशिनी नगर के समीप जाकर टिक गए। फिर एक रात्रि वहां व्यतीत कर अगले दिन दोपहर तक अयोध्यापुरी पहुंचे। उस समय lakshman जी बड़े दुखी हुए, क्योंकि वे अपने मन में सोच रहे थे कि श्री रामचंद्र जी को मैं क्या कहूँगा। इस प्रकार सोचते सोचते lakshman जी भवन के द्वार पर पहुंच रथ से उतरे और नीचे को मुख किए और उदास हो राजभवन में घुसे चले गए। वहां जाकर उन्होंने देखा कि श्री रामचंद्र जी दुखी हो नेत्रों में आंसू भरे एक आसन पर बैठे हुए हैं। lakshman जी ने दुखी मन से उनके चरणों में सिर नवा उनको प्रणाम किया और हाथ जोड़कर बोले, महाराज, मैं आपकी आज्ञानुसार श्री गंगा के तट पर मुनि valmiki आश्रम के समीप sita जी को छोड़ आया हूँ। हे महाराज, आप शोक न कीजिए, क्योंकि काल की गति ही कुछ ऐसी है। आपके समान बुद्धिमान शोक के वशवर्ती नहीं होते। संपूर्ण ऐश्वर्य व सुख नाशवान है। जो ऊंचे उठते हैं वे ही नीचे गिरते भी हैं। संयोग का अंत वियोग और जीवन का अंत मरण ही है। अतः एक न एक दिन पुत्रों, मित्रों एवं धन ऐश्वर्य से तो अलग होना ही पड़ता है, सो इनमें अनुरक्त होना ठीक नहीं है। हे राघव, आप तो स्वयं को समझाने में समर्थ हैं, यही नहीं, आप तो समस्त लोगों को समझा बुझा सकते हैं। फिर आपके लिए अपनी शोक का निवारण करना कोई बड़ी बात नहीं है। आप जैसे महानुभाव मोह को प्राप्त नहीं होते। अब यदि आप इस प्रकार उदास होंगे तो फिर लोग आपकी निंदा करने लगेंगे। जिस अपवाद के भय से आपने जानकी को त्यागा है, वही अपवाद फिर से सारे नगर में व्याप्त हो जाएगा, इसमें कुछ भी संशय नहीं है। अतः आप धीरज धारण करें और दुखी न हो। जब lakshman जी ने इस प्रकार कहा, तब श्री राम जी बड़ी प्रीति के साथ lakshman से कहने लगे, हे lakshman, तुम ठीक कहते हो। तुम्हारे इस कार्य से मैं तुम्हारे ऊपर संतुष्ट हूँ कि तुम जानकी को गंगा तट पर छोड़ आए। हे सौम्य, तुम्हारे कथन को सुन मेरा दुख चला गया। इस समय तुम्हारे जैसे बड़े समझदार भाई का मिलना अत्यंत दुर्लभ है। अब तुम मेरे मन की बात सुनो और उसे सुनकर उसी अनुसार कार्य करो।
आज चार दिन हो गए, मैंने पुरवासियों का कोई कार्य नहीं किया। तुम पुरोहित जी और मंत्रियों को बुलाकर मेरे पास भेज दो, क्योंकि जो राजा प्रतिदिन प्रजाजनों का काम नहीं करता, वे ऐसे भयानक नर्क में डाला जाता है जहां हवा भी नहीं पहुंच पाती। सुना जाता है प्राचीन काल में नृग नाम के एक राजा थे। वे बड़े यशस्वी, ब्राह्मण भक्त, सत्यवादी, बड़े पवित्र आचरण वाले और प्रजापालक थे। एक बार उन्होंने पुष्कर क्षेत्र में बछड़ों सहित सोने से भूषित एक करोड़ गायें ब्राह्मणों को दान की। हे अनघ, जो गायें राजा ने दान करने के लिए मंगवाई थी, उनमें एक गाय भूल से एक दरिद्र ब्राह्मण की गाय आकर मिल गई। वह ब्राह्मण भूखा प्यासा खोई हुई गाय को इधर उधर ढूंढने लगा। वह अनेक वर्षों तक अपनी गाय की खोज में मारा मारा फिरता रहा, किंतु उसकी गाय का पता न लगा। खोजते खोजते वह हरिद्वार के समीप कनखल में पहुंचा। वहां उसने एक ब्राह्मण के घर में अपनी गाय को रोग रहित देखा, किंतु उसका बछड़ा दुबला हो रहा था। उस ब्राह्मण ने उस गाय का नाम शवला रखा था। उसने उसी नाम से हे शवले आओ कहकर अपनी गाय को पुकारा। गाय ने उस ब्राह्मण का पुकारना सुन लिया। भूखे प्यासे उस ब्राह्मण का स्वर पहचान कर वह गाय उस ब्राह्मण के पीछे जाकर खड़ी हो गई। जिस ब्राह्मण के घर में वह गाय थी, जो इतनी दिनों से उसे पाले हुए था, वह भी उसके पीछे दौड़ा और शीघ्रता से उसके निकट पहुंच उस ऋषि से कहने लगा, यह गाय तो मेरी है, यह तो मुझे महाराज नृग से दान में मिली है। इस प्रकार दोनों ब्राह्मणों में आपस में झगड़ा होने लगा। वे दोनों आपस में झगड़ते झगड़ते महाराज नृग के पास गए, किंतु राजा नृग की राजधानी में पहुंचकर भी वे द्वारपाल की रोक के कारण राजभवन में न जा पाए। जब उन दोनों को राजधानी में ठहरे ठहरे कई दिवस और कई रातें बीत गईं, तब तो वे ब्राह्मण अति कुपित हुए और शाप युक्त यह घोर वचन बोले, हे राजन, तू लोगों के कार्य को सिद्ध करने के लिए दर्शन नहीं देता, अतः तू गिरगिट होकर ऐसी जगह रहेगा जहां तुझे कोई न देख सके। सैकड़ों हजारों वर्षों तक तू एक अंधे कुएं में गिरगिट होकर पड़ा रहेगा। जिस समय इस धरती पर भगवान विष्णु मनुष्य शरीर में वासुदेव नाम से यदुकुल में अवतीर्ण होंगे, उस समय उनके द्वारा तू इस शाप से छूटेगा। उसी समय तेरा उद्धार होगा। कलयुग के आरंभ में भूमि का भार उतारने के लिए महाबली नर और नारायण अवतार लेंगे। इस प्रकार महाराज नृग को शाप देकर वे दोनों शांत हुए। इसके बाद उन दोनों ने वह बूढ़ी और निर्मल गाय किसी अन्य को दे डाली। इस प्रकार उन दोनों का झगड़ा समाप्त हुआ। श्री राम जी बोले, राजा नृग इस प्रकार ब्राह्मणों के शाप से गिरगिट की योनि में पड़े पड़े शाप का फल भोग रहे हैं।
हे lakshman, कार्यार्थियों का झगड़ा न मिटाने से राजा को बड़ा पाप लगता है। अतः कार्यार्थियों को, अर्थात जिनके कार्य होने हैं, उनको शीघ्र मेरे पास सामने ले आओ। अच्छे कार्य का फल राजा को प्राप्त होता ही है। अतः हे lakshman, तुम द्वार पर जाकर कार्यार्थियों की प्रतीक्षा करो। अब मैं अपने इस वसु नामक राजकुमार का राज तिलक करके उस शाप के फल को भोगूंगा। इसलिए शिल्पीगण एक बहुत अच्छा सुखदायक गड्ढा खोदे, उसी में पड़ा पड़ा मैं ब्राह्मणों के दिए हुए शाप को भोगूंगा। मेरे लिए तीन गड्ढे बनाए जाएं। एक तो ऐसा हो जिसमें वर्षा काल बिता सकूं, दूसरा शीतकाल उपयोगी हो और तीसरा ऐसा हो जिसमें गर्मी की ऋतु में सुखपूर्वक रह सकूं। वहां पर फल वाले वृक्ष और पुष्पित लताएं तथा अनेक प्रकार के झाड़ लगाए जाएं। ये गड्ढे चारों ओर से रमणीय बनाए जाएं, जहां मैं शाप के अंत तक सुखपूर्वक रह सकूं। और गड्ढों के चारों ओर दो कोस तक सुगंधित पुष्प वाले वृक्ष लगा दिए जाएं। इस प्रकार सब बातें समझा और राजकुमार वसु को राज सिंहासन पर बिठा। उससे राजा नृग ने कहा, हे पुत्र, तुम सदा धर्म में तत्पर रहना और क्षत्रिय धर्म से प्रजा का पालन करना, क्योंकि तुम्हारे सामने ही ब्राह्मणों ने मुझे शाप देकर मेरा पतन किया है। हे पुत्र, जैसा मेरा अपराध था वैसा ही उन ब्राह्मणों ने रोष में भरकर मुझे शाप भी दिया है। अतः तुम मेरे लिए संताप मत करो। ईश्वर सब कुछ करने में निपुण है, उसी ने मुझे इस दुर्दशा में पहुंचाया है। हे पुत्र, जो होनी होती है वह होकर रहती है, और जहाँ जाना वदा होता है वहाँ अवश्य जाना ही पड़ता है, चाहे सुख हो चाहे दुख हो। जो भोगना है वह बिना भोगे टलता नहीं। सुख और दुख प्राप्त होने का कारण पूर्व जन्म में किए हुए कार्यों का फल ही है। अतः हे पुत्र, दुखी मत हो। हे lakshman, इस प्रकार यशस्वी राजा नृग अपने पुत्र को समझा बुझाकर उस खोदे गए गड्ढे में रहने के लिए चल दिए। फिर राजा ने उन गड्ढों में वास कर उन महात्मा कुपित ब्राह्मणों के शाप का फल भोगा। श्री राम जी कहने लगे, हे lakshman, मैंने तुमको राजा नृप के शाप का वृत्तांत विस्तार पूर्वक सुना दिया। यह सुनकर lakshman जी बोले, हे राजन, यह वृत्तांत तो बड़े अद्भुत हैं। इनको सुनते सुनते मेरा जी ही नहीं भरता है। धीरे धीरे वसंत ऋतु आ पहुंची, जो ना तो बहुत ठंडी थी और ना ही बहुत गर्म। एक दिन प्रातःकाल श्री रामचंद्र जी स्नान और दैनिक धार्मिक कार्य कर पुरवासियों के कार्य देखने के लिए दरबार में जा विराजे। उस समय सुमंत्र ने आकर श्री राम जी से कहा, हे भगवान, कुछ तपस्वी लोग द्वार पर आपकी अनुमति के लिए रुके हैं। भृगुवंशी च्यवन उनके मुखिया हैं। वे सब ऋषि यमुना तट के रहने वाले हैं और आपकी कृपा चाहते हैं।
सुमंत्र के ये वचन सुन श्री राम जी ने कहा, हे महाभाग, उन समस्त तपस्वियों को यहाँ लेवा लाओ। महाराज श्री राम जी की आज्ञा पा सुमंत्र ने उन तेजस्वी तपस्वियों को महाराज के सामने पहुंचा दिया। वे सभी तपस्वी सौ से अधिक थे। वे सभी तपस्वी तीर्थों के जल से भरे हुए कलश और फल मूल श्री रघुनाथ जी की भेंट के लिए लाए थे। श्री राम जी ने प्रसन्न हो उनकी भेंट स्वीकार की। फिर वे सब मुनियों से बोले, यह विशेष आसन बिछे हैं, आप लोग इन पर यथा योग्य बैठ जाएं। श्री राम जी के वचन सुन सब महर्षि सुंदर स्वर्ण की चौकियों के ऊपर बैठ गए। फिर श्री राम जी ने सिर झुका और प्रणाम कर विनीत भाव से उनसे ये वचन कहे, आप लोगों की पधारने का क्या कारण है? मैं आपका क्या हितकर कार्य करूं? मैं सत्य सत्य कहता हूँ कि यह सारा राज्य और मेरे प्राण तक ब्राह्मणों के लिए ही हैं। आपके सब मनोरथ पूर्ण होंगे। श्री राम जी के ये वचन सुन वे ऋषि लोग धन्य धन्य कहने लगे। वे यमुना तटवासी बड़े बड़े तपस्वी लोग बड़े प्रसन्न हुए और कहने लगे, हे नर श्रेष्ठ, इस भूमंडल पर आपके सिवाय ऐसे वचन अन्य कोई नहीं कह सकता और यह वचन आप ही के कहने योग्य भी हैं। हे राजन, हमने बड़े बड़े बलि राजाओं के निकट जा अपना प्रयोजन उनके सामने प्रकट किया, परंतु हमारे कार्य का गौरव जानकर भी किसी ने हमारा कार्य करने की प्रतिज्ञा न की, किंतु आपने हम लोगों के आगमन का उद्देश्य सुने बिना ही प्रतिज्ञा कर दी। इससे हम लोगों को भरोसा है कि आप हम लोगों का कार्य अवश्य करेंगे, इसमें संदेह नहीं। आप ऋषियों को बड़े भारी भय से अवश्य छुड़ाएंगे। ऋषियों के इस प्रकार कहने पर श्री राम जी बोले, हे ऋषियों, बतलाइए आपका क्या कार्य है जिससे आपका भय दूर किया जाए। श्री राम जी के ये वचन सुन भृगुवंशी च्यवन जी बोले, हे नरनाथ, हमारे भय का कारण सुने। सतयुग में मधु नाम का एक बड़ा बुद्धिमान दैत्य था। वह ब्राह्मण भक्त शरणागत वत्सल था और परम उदार देवताओं के साथ उसकी असीम प्रीति थी। भगवान शिवजी ने बड़े सम्मान के साथ उसे एक अद्भुत वर दिया था। उन्होंने अपने त्रिशूल से एक बड़ा मजबूत और अग्नि की तरह चमचमाता त्रिशूल निकालकर मधु को देकर बड़े हर्ष के साथ उससे कहा, हे मधु, तुमने अतुलित धर्मानुष्ठान किया है, अतः मैं तुम्हारे ऊपर प्रसन्न हूँ, इसलिए मैं तुम्हें बड़ी प्रीति के साथ यह शस्त्र देता हूँ। हे महासुर, जब तक तुम देवताओं और ब्राह्मणों से वैर न करोगे तब तक यह शस्त्र तुम्हारे पास रहेगा, और जब तक तुम उनसे वैर करोगे तब तक यह शस्त्र तुम्हारे पास न रहेगा। जो तुमसे लड़ने आए उसके ऊपर निर्भय हो इस शूल का प्रहार करना। यह शूल उस शत्रु को भस्म कर फिर तुम्हारे हाथ में चला आएगा। इस प्रकार शिवजी से वर पा वह महादैत्य पुनः श्री शिवजी को प्रणाम कर बोला, हे भगवान, मैं चाहता हूँ कि यह अनुपम शूल मेरे वंश में सदैव बना रहे। आप देवों के देव हैं, अतः यह वर आप मुझे और दें। मधु के ऐसा कहने पर मह मधु के ऐसा कहने पर महादेव जी कहने लगे, ऐसा तो ना होगा, किंतु मैं तेरे ऊपर प्रसन्न हूँ, अतः तेरे एक पुत्र के पास भी यह शूल बना रहेगा। जब तक यह शूल तेरे पुत्र के हाथ में रहेगा, तब तक उसे कोई भी न मार सकेगा। इस प्रकार असुर मधु ने महादेव जी से यह वर पाकर एक बड़ा उत्तम और भड़कीला भवन बनवाया। उसकी पत्नी का नाम कुंभीनसी था। वह बड़ी भाग्यवती थी और महाकांतिमयी अनला के गर्भ से विश्रवा वसु द्वारा उत्पन्न हुई थी। उसी का पुत्र महापराक्रमी एवं अत्याचारी लवणासुर है, जो बालकपन से ही बड़ा दुष्ट स्वभाव का है। उसकी बुद्धि पाप कर्म करने में ही लगी रहती है। अपने पुत्र को ऐसा उद्दंड देखकर मधु क्रुद्ध और दुखी हुआ, किंतु लवण से उसने कुछ नहीं कहा। कुछ दिनों बाद मधु इस लोक को छोड़कर समुद्र के भीतर चला गया, परंतु जाने से पूर्व मधु ने महादेव जी का वह त्रिशूल उसे दे दिया और उसके विषय में उसे बता भी दिया। अब वही लवण शूल के भरोसे अपने दुराचारी स्वभाव से तीनों लोगों को और तपस्वियों को तो विशेष रूप से सताया करता है। हे राजन, लवणासुर के विषय में यह समस्त वृतांत सुनकर अब आप जो उचित समझें सो करें। आप ही हमारी परम गति हैं। आपके पास आने से पूर्व हम में से अनेक ऋषियों ने भय से व्याकुल हो बहुत से राजाओं से लवण से अभय कर देने की प्रार्थना की थी, परंतु किसी ने रक्षा न की। हे तात, जब हम लोगों ने सुना कि आपने कुटुंब सहित रावण का संहार किया है, तब हमने समझा कि आप हमारी रक्षा कर सकेंगे, क्योंकि पृथ्वी मंडल पर अन्य कोई ऐसा राजा नहीं जो हमारी लवण से रक्षा कर सके। अतः लवणासुर के भय से पीड़ित हम लोग आपसे अपनी रक्षा करवाना चाहते हैं, अतः आप इस काम को कीजिए। उन ऋषियों के ऐसा कहने पर श्री राम जी हाथ जोड़कर बोले, आप लोग यह बतलाएं कि लवणासुर क्या खाता है, उसका क्या आचरण है और वह कहाँ रहता है। श्री राम जी के ये वचन सुनकर उन सब ऋषियों ने लवणासुर की वृद्धि का समस्त वृतांत कहा। वे कहने लगे, वैसे तो वह सभी जीवों को खाया करता है, परंतु तपस्वियों को विशेष रूप से खाता है। वह नित्य ही सहस्त्र सिंह, व्याघ्र, मृग, पक्षी और मनुष्यों को मारकर खा जाया करता है। उसका आचरण बड़ा भयंकर है और वह मधुवन में रहता है। लवण का यह वृतांत सुन श्री राम जी उन तपस्वियों से कहने लगे, मैं उस राक्षस को मरवा डालूंगा।
अब आप लोग डरे नहीं। फिर श्री राम जी अपने भाइयों से कहने लगे, भाई, तुम लोगों में से लवणासुर को कौन मारेगा? तब भरत जी बोले, मैं उसे मारूंगा, यह कार्य मेरे हिस्से में डाला जाए। इस प्रकार धैर्य और शौर्य युक्त भरत जी के वचन सुनकर shatrughan सोने का सिंहासन छोड़कर उठ खड़े हुए और श्री राम जी को प्रणाम कर बोले, हे प्रभु, भरत जी तो अपना काम पूरा कर चुके हैं, क्योंकि जिस समय आप ayodhya से वन को चले गए उस समय इन्होंने ayodhya की रक्षा की थी और आपके लौट आने तक संतप्त हो अनेक कलेश सहे थे। यह महायशस्वी कष्ट सहते हुए नंदीग्राम में रहे और कुशासन पर सोए। हे रघुनंदन, इन्होंने फलमूल खाकर, जटा धारण कर और चीर वस्त्र पहनकर अनेक दुख सहे हैं। जब shatrughan ने ऐसा कहा तब श्री राम जी पुनः बोले, हे shatrughan, अच्छी बात है, अब मैं जो कहता हूँ सो करो। मैं तुमको मधुनगर का राज्य देता हूँ, सो तुम उस मधु के पुत्र पापी लवणासुर को मारकर उस राज्य का धर्म पूर्वक पालन करना। यदि मेरा कहना मानते हो तो हे शूर, मेरा कथन सुनकर कुछ कहना मत, क्योंकि छोटों को बड़ों की आज्ञा अवश्य माननी चाहिए। अतः मेरे दिए हुए राज्य को ग्रहण करो और वशिष्ठ आदि ब्राह्मणों के हाथ से विधि पूर्वक मंत्रों से अभिषेक क्रिया करवाओ। श्री राम जी के ऐसा कहने पर shatrughan जी बहुत शर्माए और मंद स्वर से श्री राम जी से बोले, हे प्रभु, मेरी समझ में तो यह अधर्म है कि ज्येष्ठ भ्राता के रहते छोटे भाई का अभिषेक हो, किंतु आपकी आज्ञा भी नहीं टाली जा सकती। आपसे मैंने यह सीखा है और वेदों में भी यही पाया गया है, अतः मैं आपकी बात पर कुछ भी आपत्ति न करूंगा। देखिए, भरत जी प्रतिज्ञा कर चुके थे, किंतु मैं बीच में बोल उठा कि मैं लवणासुर को मारूंगा। दूसरे, अब आपकी बात के बीच में मैं बोल रहा हूँ, बड़े भाई के कथन का उत्तर नहीं देना चाहिए, क्योंकि उत्तर देने से अधर्म होता है और परलोक बिगड़ता है। सो हे मानत, इन दोनों अधर्मों का फल यह राज्य रूपी दंड मुझे न दीजिए। हे राजन, मैं तो आपकी इच्छानुसार ही कार्य करने वाला हूँ, किंतु ज्येष्ठ भ्राता के सामने अपना अभिषेक कराने में मुझे जो पाप लगेगा उससे आप मेरी रक्षा कीजिए। तब श्री राम जी ने प्रसन्न होकर shatrughan और भरत से कहा, अभी तुरंत अभिषेक का सामान ले आओ, मैं इसी समय shatrughan का अभिषेक करूंगा। फिर ऋषियों, ब्राह्मणों आदि के समक्ष विधि विधान से shatrughan का राज्याभिषेक हुआ। shatrughan का अभिषेक होने से महात्मा ऋषियों को लवणासुर के मारे जाने का निश्चय हो गया। फिर श्री राम जी shatrughan से मधुर वाणी से कहने लगे, हे सौम्य, मैं तुम्हें यह दिव्य अमोघ बाण देता हूँ, इससे तुम लवणासुर का वध करना। यह बाण भगवान विष्णु ने तब बनाया था जब वे प्रलय के समय समुद्र में पड़े थे और उनको देवता तथा अन्य कोई प्राणी नहीं देख सकता था।
उस समय उन देव ने मधु तथा कैटभ तथा अन्य समस्त राक्षसों के वध के लिए क्रोध में भरकर यह बाण बनाया था। इसी बाण से उन दोनों दुष्ट आत्माओं को मारकर तीनों लोग बसाए थे। किंतु हे shatrughan, रावण को मारने के लिए मैंने इस बाण से कार्य नहीं लिया, क्योंकि इसके चलाने से बहुत प्राणियों का नाश होता है। शिवजी ने मधु को जो उत्तम त्रिशूल दिया था, उसे लवण घर में छोड़कर आहार लाने को इधर उधर जाता है। उस त्रिशूल का वह नित्य पूजन किया करता है। जब कोई लड़ने के लिए लवणासुर को ललकारता है, तब वह दैत्य घर से त्रिशूल लाकर उससे लड़ने वाले को भस्म कर डालता है। अतः हे सौम्य, जब लवणासुर नगर से बाहर जाए, तब तुम अस्त्र से सुसज्जित हो नगर द्वार को रोक लेना और उसे घर में जाने मत देना और उसी समय उसे तुम युद्ध के लिए ललकारना। हे महाबाहो, ऐसा करने से तुम अवश्य ही उसे मार सकोगे। इसके विपरीत करने से वह किसी प्रकार न मारा जाएगा। जैसा मैंने बताया है, वैसा करोगे तो उसका विनाश अवश्य होगा। इस प्रकार shatrughan जी से कह और बारंबार उनकी प्रशंसा कर श्री रामचंद्र जी पुनः बोले, हे सौम्य, ये चार हजार घोड़े, दो हजार रथ और सौ बढ़िया हाथी तथा सैनिक आदि के व्यय के लिए एक लाख सोने की मोहरें भी तुम लेते जाओ। धन तथा वाहनों से पूर्ण होकर तुम यात्रा करो। विशाल सेना को साथ लेकर जाना और उस सेना को कहीं ठहरा कर तुम अकेले ही धनुष बाण लेकर मधुबन में चले जाना, जिससे लवण को यह पता ही न चले कि तुम उससे लड़ने के लिए आए हो। क्योंकि जिसे वह पहले से जान लेता है कि यह मुझसे लड़ने आया है, उसे वह देखते ही शूल से मार डालता है। हे सौम्य, तुम ग्रीष्म ऋतु के अंत में और वर्षा ऋतु के आरंभ में उसको मारना, यही उस दुष्ट को मारने का उपयुक्त समय है। इसलिए महर्षियों को आगे कर तुम्हारी सेना रवाना हो, जिससे गर्मी की ऋतु रहते ही तुम्हारी सेना श्री गंगा जी के पार हो जाएगी। फिर तुम सेना को नदी के तट पर टिकाकर स्वयं धनुष बाण लेकर शीघ्र चले जाना। श्री राम जी की इन सब बातों को सुन shatrughan जी ने बलवान सेनापतियों को बुलाकर उनसे कहा, देखो, तुम लोगों के मार्ग में ठहरने के लिए पड़ाव नियत कर दिए गए हैं। तुम लोग इन पड़ावों पर ही निडर होकर ठहरना, किंतु इस बात का ध्यान रखना कि मार्ग में किसी से झगड़ा ना हो और ना कोई सताया जाए और ना ही किसी को कुछ हानि हो। इस प्रकार shatrughan ने सेनापतियों को आज्ञा दे उस विशाल सेना को रवाना किया। सेना को भेजने के बाद shatrughan जी एक मास ayodhya में रहे। फिर अपनी तीनों माताओं और भाइयों को प्रणाम कर नरेंद्र श्री राम जी से विदा मांग shatrughan जी अकेले ही ayodhya से रवाना हुए।